आइए अब हम देखते हैं चावल के बाद गेहूं के उत्पादन को। बच्चों, जैसा कि आप सभी को पता है कि चावल के बाद गेहूं जो है वो भारत की दूसरी महत्वपूर्ण खाद्यान्न फसल है और ये मुख्य रूप से पूरे उत्तर पश्चिमी भारत का मुख्य भोजन है। यदि हम विश्व स्तर पर बात करें तो देखेंगे कि रूस, संयुक्त राज्य अमेरिका और चीन के बाद भारत जो है वो विश्व में चौथा बड़ा उत्पादक देश है। पूरे विश्व का लगभग 8% गेहूं उत्पादन भारत के द्वारा किया जाता है। तो ये तो हो गई विश्व स्तर पर इसकी स्थिति की बात। अब हम देखते हैं गेहूं के उत्पादन के लिए कौन-कौन सी भौगोलिक दशाएं आवश्यक हैं जिसमें गेहूं का उत्पादन किया जाएगा। तो सबसे पहले तापमान। गेहूं के उत्पादन के लिए लगभग जब ये गेहूं को उगाया जाता है तब 10 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान होना चाहिए और इस फसल के पकने के समय 15 से 20 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान की आवश्यकता होती है। जब हम वर्षा को देखते हैं तो लगभग 50 से 75 सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा की आवश्यकता होती है गेहूं के उत्पादन को। लेकिन 75 सेंटीमीटर जो वर्षा है वो इसके लिए एक आदर्श दशा उत्पन्न करती है। लेकिन जिन क्षेत्रों में 100 सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा होती है वहाँ पर गेहूं की खेती नहीं की जा सकती। और जहाँ लगभग 20 सेंटीमीटर के आसपास वर्षा की स्थिति होती है वहाँ पर भी सिंचाई की सहायता से हम गेहूं का उत्पादन कर सकते हैं। जैसे जैसे गेहूं का पौधा जो है वो बढ़ता जाता है वैसे वैसे उस पौधे को वर्षा की आवश्यकता या नमी की आवश्यकता कम होती जाती है। और जब गेहूं की फसल पक रही होती है तो पकते समय यदि वर्षा हो जाए तो ये उस फसल के लिए बहुत अधिक हानिकारक होती है। मिट्टी, मिट्टी के विषय में हम बात करें तो गेहूं के उत्पादन, गेहूं का जो उत्पादन है ऐसे तो बहुत सारी प्रकार की जो मिट्टियां हैं उसमें ये उत्पादित की जा सकती है, लेकिन सबसे जो आदर्श दशा होती है या सब सर्वाधिक उपजाऊ मिट्टी की जब हम बात करेंगे तो हल्की मृत्तिका मिट्टी, हल्की दोमट युक्त जो मिट्टी होती है और भारी दोमट मिट्टी जो है वो इसके लिए सर्वाधिक उपजाऊ मृदा होती है।
भूमि यदि हम देखें तो गेहूं की कृषि के लिए बड़े पैमाने पर एक बड़े भूभाग की आवश्यकता होती है और वो उबड़-खाबड़ जमीन नहीं होनी चाहिए, समतल भूभाग जो है वो आवश्यक होता है। अब जब हम श्रम को देखते हैं तो चूँकि गेहूं के उत्पादन में मशीनों का उपयोग जो है या यंत्रों का उपयोग सबसे अधिक होता है, या चावल की अपेक्षा इस फसल में मशीनों और यंत्रों का अधिक उपयोग होने के कारण इसमें श्रम की आवश्यकता हमें कम पड़ती है। अब हम देखें कि भारत में ही अलग-अलग राज्यों में जो गेहूं का उत्पादन होता है तो उसमें उसकी स्थिति की जब बात करें कि कौन सा राज्य सर्वाधिक गेहूं का उत्पादन करता है तो वो है उत्तर प्रदेश। वर्ष 2014-15 में हम देखते हैं कि उत्तर प्रदेश में 25.22 मिलियन टन गेहूं का उत्पादन किया गया। ये भारत के कुल गेहूं उत्पादन का लगभग 28.36% था। यहाँ पर उत्तर प्रदेश में हम देखेंगे कि पूरा आपका जो गंगा यमुना दोआब और इसके साथ ही गंगा और घाघरा नदी का जो दोआब क्षेत्र है, ये गेहूं के उत्पादन के लिए एकदम आदर्श दशा उत्पन्न करता है, क्योंकि यहाँ पर सिंचाई की पर्याप्त सुविधा है। सिंचाई की सुविधा के साथ-साथ समतल भूभाग है और उपजाऊ मृदा यहाँ पर देखने को मिलती है। अब ये गंगा यमुना और गंगा घाघरा दोआब दोनों क्षेत्र जो हैं ये मिलकर पूरे उत्तर प्रदेश का लगभग तीन चौथाई गेहूं का उत्पादन करते हैं। यहाँ पर सहारनपुर, मुजफ्फरपुर, मुरादाबाद और बुलंदशहर ये जो हैं ये प्रमुख गेहूं उत्पादक क्षेत्र हैं उत्तर प्रदेश के। दूसरा स्थान हम देखते हैं पंजाब का है। हालांकि उत्तर प्रदेश की अपेक्षा पंजाब जो है वो बहुत छोटा राज्य है, लेकिन फिर भी यहाँ पर भारत का लगभग 17% से भी अधिक गेहूं का उत्पादन किया जाता है। और इसका कारण हम सभी को पता है। इसके पहले हमने चर्चा की थी हरित क्रांति पर, तो हमने देखा था कि जो पंजाब, हरियाणा और पश्चिमी उत्तर प्रदेश, इन तीनों ही क्षेत्रों में हरित क्रांति का आ, सबसे अधिक प्रभाव जो है वो देखा गया था। या इस पैकेज टेक्नोलॉजी के अंतर्गत जो रासायनिक खाद हैं और हम कीटनाशकों की बात करें या उन्नत किस्म के जो बीज हैं और सिंचाई की व्यवस्था, इन सभी के लिए बेहतर प्रयास किए गए थे इन राज्यों में। और ये भी हमने बात की थी कि हरित क्रांति का सबसे अधिक प्रभाव जो है वो गेहूं और चावल पर पड़ा था, लेकिन गेहूं और चावल में भी इसका सबसे अधिक प्रभाव हमें गेहूं पर देखने को मिला था।
तो इसी कारण से पंजाब छोटा राज्य होने के कारण भी बहुत अधिक उत्पादन कर, भारत के कुल गेहूं उत्पादन का बहुत अधिक उत्पादन हमें पंजाब राज्य से प्राप्त होता है और वो हरित क्रांति के प्रभाव के कारण। यहाँ की जो कुल कृषि भूमि है उसके लगभग 30% भाग पर गेहूं की कृषि की जाती है। और हम देखेंगे पूरे कृषि भूमि के लगभग 80% क्षेत्र पर यहाँ पर सिंचाई की सुविधा जो है वो उपलब्ध है। हम बात करते हैं वर्ष 2014-15 की, तो इसमें हम देखेंगे वर्ष 2014-15 में पंजाब ने लगभग 15.78 लाख मिलियन टन जो है गेहूं का उत्पादन किया था। ये भारत के कुल उत्पादन का 17.74% था। अब पंजाब में भी सबसे प्रमुख रूप से या हम कहें कि जो सर्वाधिक उत्पादन है तो वो जिले हैं लुधियाना। लुधियाना के बाद हम देखते हैं पटियाला है, भटिंडा है, संगरूरू है। यहाँ पर प्रमुख रूप से गेहूं का उत्पादन इन जिलों में किया जाता है। पंजाब के बाद हम बात करते हैं, तीसरा स्थान है भारत में मध्य प्रदेश का गेहूं उत्पादन के दृष्टिकोण से। और इसमें हम देखते हैं मध्य प्रदेश जो है वो पूरे भारत के गेहूं उत्पादन का लगभग 16% जो है वो उत्पादित करता है। यहाँ पर भी यदि हम प्रति हेक्टेयर उत्पादन की बात करें तो यहाँ पर हमें प्रति हेक्टेयर उत्पादन पंजाब की अपेक्षा मध्य प्रदेश में कम देखने को मिलता है। प्रमुख उत्पादक जिले देख लेते हैं तो सागर, सागर है, इंदौर है, होशंगाबाद है, इसके साथ ही साथ जबलपुर, गुना, भिंड, ग्वालियर, ये जिले जो हैं यहाँ पर प्रमुख रूप से गेहूं का उत्पादन किया जाता है। फिर नेक्स्ट है हरियाणा। हालांकि हरियाणा छोटा राज्य है, लेकिन हमने भी बात की थी यहाँ पर भी हरित क्रांति का बहुत अधिक प्रभाव पड़ा था और इसी कारण से हम ये देखते हैं कि हरियाणा भी गेहूं का एक प्रमुख उत्पादक राज्य है। यहाँ पर कुल उपज का मतलब हम भारत में कुल गेहूं उत्पादन की बात करें तो उसका लगभग 13.33% हरियाणा में उत्पादित किया जाता है। और इस प्रकार से ये पूरे भारत का चौथा बड़ा उत्पादक राज्य है। यहाँ पर भी हम देख लें कि हरियाणा के कौन-कौन से प्रमुख उत्पादक जिले हैं, तो इसमें हैं करनाल, जींद, हिसार, इसके साथ ही साथ सिरसा, फतेहाबाद, ये जो हैं हरियाणा के प्रमुख गेहूँ उत्पादक जिले हैं। भारत में गेहूँ का उत्पादन हम वर्षवार देखते हैं। 1970-71 में 238.3 लाख टन उत्पादन हुआ था गेहूँ का। 1990-91 में पाँच सौ इक्यावन दशमलव चार लाख टन हुआ और ये लगभग दोगुने से अधिक वृद्धि है, हम ये देख रहे हैं। और इसका कारण तब यहाँ पर हरित क्रांति हमारे भारत में लागू हुई थी, जिसका प्रभाव इसके उत्पादन में वृद्धि के रूप में देखने को मिल रहा है। 2007-8 में सात सौ पचासी दशमलव सात लाख टन हुआ। 2009-10 में ये 808 लाख टन है। 2011-12 में 948.8 लाख टन हो गया। 2012-13 में 935 लाख टन है और 2014-15 में ये इसमें थोड़ी कमी आई है और ये आठ सौ नवासी दशमलव चार लाख टन देखने को मिलता है। गेहूं के बाद हम देखते हैं गन्ना। गन्ना जो है आ, ये भारत ही जो है गन्ने की जन्मभूमि है, मतलब यहीं पर आ, सबसे पहले जो है वो गन्ना उत्पादित किया गया था, यहीं का ये उत्पादन है। ये बांस प्रजाति का एक पौधा है गन्ना जो है। गन्ने से एक आ, मीठा रस निकलता है और इसका आ, उपयोग जो है हम सभी को पता है शक्कर बनाने के लिए किया जाता है और इसके साथ ही साथ शक्कर के साथ फिर इसमें गुड़ बनाया जाता है इससे। और गन्ने का रस निकालने के बाद इसकी जो खोई बचती है, जो इसका अवशेष बचता है, इससे कागज़ और इसके शीरे से शराब तैयार किया जाता है। ये भी उष्णकटिबंधीय पौधा है गन्ना जो है। अब इसकी भौगोलिक दशाओं के विषय में हम बात करें तो तापमान, सबसे पहले तापमान देखते हैं। चूँकि अभी हमने कहा कि गन्ना जो है वो एक उष्णकटिबंधीय पौधा है, तो तापमान इसके लिए लगभग 20 से 27 डिग्री सेल्सियस तापमान की आवश्यकता होती है। गन्ने की फसल को तैयार होने में लगभग एक वर्ष का समय लग जाता है। जहाँ पर भी 30 डिग्री सेंटीग्रेड से तापमान अधिक होता है तो वहाँ पर और लगभग 18 डिग्री सेंटीग्रेड से कम तापमान वाले स्थानों पर गन्ने की खेती जो है वो नहीं की जा सकती। अब इसके बाद हम देखते हैं हाँ, वर्षा। चूँकि ये उष्णकटिबंधीय पौधा है और उसके साथ ही साथ आर्द्र मौसम का या आर्द्र जलवायु वाला पौधा है, तो इसके लिए लगभग 100 से 200 सेंटीमीटर वर्षा की आवश्यकता होती है। जिन भी क्षेत्रों में 100 से थोड़ी कम वर्षा हो रही है वहाँ पर सिंचाई के माध्यम से इसकी कृषि जो है वो की जाएगी।
नेक्स्ट हम देखते हैं मृदा। मिट्टी जो है वो दोमट मिट्टी इसके उत्पादन के लिए आ, सबसे अधिक उपयुक्त होती है क्योंकि इसमें नमी की मात्रा अधिक होती है। और इससे अगर उपजाऊ मृदा कहीं पर कम मिल रही है तो हम देखेंगे कि इसका प्रभाव गन्ने के उत्पादन पर पड़ता है और वहाँ पर उन स्थानों पर गन्ने का उत्पादन उत्पादन में हमें कमी देखने को मिलेगी। फिर नेक्स्ट है श्रम। गन्ने गन्ने का उत्पादन जहाँ पर भी होता है वहाँ पर हमें श्रम की अधिक आवश्यकता होती है क्योंकि गन्ने को रोपने के लिए, उसकी निंदाई के लिए, गुड़ाई के लिए और उसको काट कर गन्ने के बंडल बनाने के लिए बहुत अधिक श्रम की आवश्यकता होती है। तो जिन क्षेत्रों में गन्ने का उत्पादन किया जा रहा है, अगर उस स्थान विशेष में श्रम जो है वो कम मात्रा में मिल रहे हैं तो उसे दूसरे स्थानों से श्रम को आयात किया जाता है। ऐसे तो हम देखें हमारे आ, हमारा जो उत्तर प्रदेश है, पूरा आ, उत्तर का जो विशाल मैदान हम बात करें और दक्षिण में जो तमिलनाडु है, कर्नाटक है, यहाँ पर हमें ऑलरेडी जो जनसंख्या है वो बहुत अधिक देखने को मिलती है। इसलिए इन क्षेत्रों में उपजाऊ मृदा के साथ-साथ जलवायु संबंधी अनुकूल दशाएं और श्रम की उपलब्धता, इन सभी कारणों के कारण हम देखेंगे कि यहाँ पर हमें गन्ने का उत्पादन जो है वो अधिक देखने को मिलता है। आइए अब हम बात करते हैं भारत के अलग-अलग राज्यों में गन्ने के उत्पादन की। तो उसमें हम देखते हैं नंबर वन पर है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश जो है वो गन्ने के उत्पादन के दृष्टिकोण से भारत में इसका प्रथम स्थान है। यहाँ पर भारत में जितना भी गन्ना उत्पादित किया जाता है उसका लगभग thirty eight point seven three percent जो है वो अकेले उत्तर प्रदेश जो है वो उत्पादित करता है। दो हज़ार एक दो के आंकड़ों की हम बात करें तो यहाँ पर लगभग ग्यारह सौ बैसठ दशमलव एक लाख टन गन्ने का उत्पादन हुआ था और यहाँ गन्ने का उत्पादन उत्तर प्रदेश के गंगा यमुना दोआब क्षेत्र जो है, इसके साथ ही हम देखेंगे जो रुहेलखंड का मैदान है, जो तराई क्षेत्र हैं और मध्य पूर्व के जो उत्तर प्रदेश के जो क्षेत्र हैं, यहाँ पर प्रमुख रूप से गन्ने का उत्पादन किया जाता है। दूसरा स्थान है महाराष्ट्र का। महाराष्ट्र गन्ना उत्पादन में दूसरा स्थान रखता है और यहाँ पर भारत का लगभग 15% से भी अधिक जो है गन्ने का उत्पादन किया जाता है।
यदि हम इस राज्य में प्रति हेक्टेयर गन्ने के उत्पादन की बात करें तो प्रति हेक्टेयर गन्ने के उत्पादन में भी तमिलनाडु का स्थान पहला है और इसके बाद महाराष्ट्र का स्थान आता है। यहाँ के प्रमुख जिले जो हैं वो हैं कोल्हापुर, पूना, शोलापुर और इसके साथ ही साथ आपका महाराष्ट्र का नासिक और सतारा। ये जो है यहाँ पर प्रमुख रूप से गन्ने के उत्पादन किए जाते हैं। इसके बाद तीसरा स्थान जो है वो कर्नाटक का है। गन्ने के उत्पादन में कर्नाटक तीसरे स्थान पर है। यहाँ जितना भी गन्ना उत्पादन किया जाता है वो भारत का लगभग 25 प्रतिशत उत्पादन होता है। यदि हम 2012-13 में गन्ने के उत्पादन की बात करें तो तीन सौ सत्तावन दशमलव तीन दो लाख टन गन्ने का उत्पादन किया गया था। यहाँ गन्ना उत्पादन करने वाले जो प्रमुख जिले हैं वो हम देखते हैं बेलगांव है, नागड, मांड्या है, कोलार और रायचूर, ये प्रमुख गन्ना उत्पादक जिले हैं। इसके बाद हम देखते हैं तमिलनाडु। तमिलनाडु का ऐसे तो कुल उत्पादन के दृष्टिकोण से, मतलब भारत में जितना गन्ना उत्पादन होता है उसमें चौथा स्थान है और ये देश के कुल उत्पादन का लगभग बारह दशमलव एक एक प्रतिशत गन्ना उत्पादित करता है। लेकिन जो हम प्रति हेक्टेयर उत्पादन की बात करते हैं तो प्रति हेक्टेयर गन्ना उत्पादन में देश में तमिलनाडु का पहला स्थान है। अभी हमने बात की थी और दूसरा स्थान महाराष्ट्र का है। अब हम देखते हैं अगला है आंध्र प्रदेश। ऐसे आंध्र प्रदेश का गन्ना उत्पादन में पांचवा स्थान है और यहाँ पर प्रमुख रूप से जो गन्ना है वो गोदावरी और कृष्णा नदी का जो डेल्टाई क्षेत्र है, इन क्षेत्रों में गन्ने का उत्पादन किया जाता है। क्योंकि डेल्टाई क्षेत्र में नहरों के द्वारा सिंचाई करने की पर्याप्त सुविधा होती है और साथ ही साथ उपजाऊ मिट्टी भी उपलब्ध होती है। अगर हम अन्य राज्यों की बात करें तो इन सभी राज्यों के अतिरिक्त हम देखेंगे गुजरात है, हरियाणा है, उत्तरांचल, उड़ीसा और छत्तीसगढ़ जो है वो प्रमुख गन्ना उत्पादक राज्य हैं।
भारत में गन्ने का उत्पादन। 1970-71 में गन्ने का उत्पादन हमें बारह सौ तिरसठ दशमलव सात लाख टन उत्पादन मिल रहा है। 2000 2001 के दौरान ये दो हज़ार नौ सौ उनसठ दशमलव छः लाख टन हो गया। 2012-13 में ये 3412 लाख टन हो गया है और 2014-15 के दौरान इसमें फिर से हमें वृद्धि मिल रही है, जो तीन हज़ार पाँच सौ तिरानवे दशमलव तीन लाख टन हो गया है।